Haryana at nine P M news channel में आपका स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबरों से अपडेट। खरखौदा में रात की सफाई का वीडियो वायरल, जो बता रही है कि कैसे होता है फर्जीवाड़ा। शहर में सफाई के नाम पर हो रही खाना पूर्ति का एक वीडियो सामने आया है, जिसमें सफाई कर्मी सड़क पर फैली गंदगी को साफ करने के बजाय झाड़ू को इधर उधर घुमाते हुए सफाई के नाम पर खाना पूर्ति करते दिखाई दे रहे हैं। सफाई का यह वीडियो रात का है, जो कि सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है और शहर में चर्चा का विषय बना हुआ है। आपको बता दें कि शहर में सफाई के नाम पर हर माह 35 लाख रुपए के करीब खर्च होते हैं, जिसमें से सात लाख सत्तावन हजार रुपए के खर्च से रात को अलग से शहर में सफाई की जाती है। नगरपालिका की तरफ से बीते हुए कई वर्षों से रात को शहर की सड़कों की सफाई करने का अलग से टेंडर छोड़ा गया था, जिसके पीछे हवाला दिया गया था कि शहर के दुकानदार अपनी दुकानों की सफाई कर गंदगी को बाहर रखें और रात को सफाई कर्मी उस गंदगी को साफ कर दें ताकि सुबह शहर साफ सुथरा दिखाई दे। लेकिन शहर के एक मार्ग पर रात के समय निकले नगरपालिका के सफाई कर्मियों की सफाई के नाम पर हो रही खाना पूर्ति का एक वीडियो व्हाट्सएप पर वायरल हो रहा है, जिसमें साफ देखा जा सकता है कि सफाई कर्मी हाथों में झाड़ू तो लिए हुए हैं, लेकिन सफाई करने के बजाय बस चहलकदमी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। सरकारी पैसे की बर्बादी का नाम देकर व्हाट्सएप पर इस वीडियो को वायरल किया गया है, जो कि शहर में चर्चा का विषय बना हुआ है। नपा सचिव नवीन कुमार का कहना है कि सफाई निरीक्षक को वीडियो भेजकर जांच करने के आदेश दिए गए हैं। इस प्रकार से लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इस मामले में जो भी दोषी मिलेगा, नियम अनुसार उस पर कार्यवाही होगी। खरखौदा बाईपास पर पुल के नीचे जतिन को गोली मारने का आरोपी गिरफ्तार। खरखौदा पुलिस ने हत्या प्रयास की वारदात में संलिप्त मुख्य आरोपी को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आरोपी नीरज रोहट पर खरखौदा के जतिन पर जानलेवा हमला करने का आरोप है। सत्रह जून को जतिन पुत्र राजेश निवासी खरखौदा ने थाना खरखौदा में शिकायत दी थी कि नीरज निवासी रोहट व दो नाम पता नामालूम युवकों ने खरखौदा बाईपास की सीमा में उसे जान से मारने की नीयत से गोली मारकर घायल किया था। पहले तो उसे फोन करके अपने लेन देन का हिसाब करने के लिए खरखौदा सोनीपत बाईपास के फ्लाईओवर के नीचे बुलाया गया और फिर बाइक पर सवार होकर आए युवकों में से एक युवक ने उसे गोली मार दी। मौका पाकर सभी आरोपी मौके से फरार हो गई। जांच अधिकारी सुरेंद्र कुमार ने अपनी पुलिस टीम के साथ आरोपियों की खोजबीन करते हुए आरोपी नीरज रोहट को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस के मुताबिक आरोपी ने झगड़े का कारण आपसी पैसों के लेन देन को बताया है। गिरफ्तार आरोपी को न्यायालय में पेश कर दो दिन के पुलिस रिमांड पर लिया गया है। जल्द ही मामले के अन्य आरोपियों को भी गिरफ्तार कर लिया जाएगा। लगातार खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।